हेलो दोस्तों स्वागत है हमारे चैनल एक स्मार्टी क्रिएटर में फिर से आप लोगों का तो आज हम लोग बात करने वाले हैं फोर्ट सेंड इलेक्तिकर स्लेवस के बारे में ठीक है तो हम लोग एक एक युणिट के बारे में बात करेंगे और उन में हमारे पांच यूनिट्स हैं डीसी मसीन जेनरल जिसमें आप लोगो डेफिनिशन वगरा सब बताया जाएगा डीसी मोटर के बारे में बताना है सकेंड यूनिट में थार्ड है सिंगल फेस ट्रांसफोर्मर ठीक है इसके फॉर्मूला और कुछ नुमेरिकल होगे चौता ह है हमारा थ्री फेस ट्रांसफोर्मर ठीक है और पांच में हमारे स्पेशल परफस्ट्रांसफोर्मर तो इस्पेशल परफस्ट्रांसफोर्मर में ज्यादा कुछ नहीं जैसे हमारा होता है करेंट ट्रांसफोर्मर पोटेंचिल ट्रांसफोर्मर यह सब आप लोगों जानने बेसिक्स और यह दोस्तों एक्जामिनेशन के बैसिस पर इंपोर्टेंट है यह पावर सिस्टम में कॉंप्टेशन बैसिस पर बहुत इंपोर्टेंट टॉपिक है तो इसे जरूर अच्छे से पढ़े पहला है मारा बैसिक्स अब ट्रांस्मिशन यहां पर आपको क्या जरू support यूज होते हैं कि इस लेटर से यह सब बता जाएगा ठीक है थर्ड हमारा transmission line parameters इसमें आप लोगों बता जाएगा अलग अलग तरह का effect जो transmission line में होते हैं ठीक है वो सब बता जाएगा जैसे skin effect होगा proximity effect यह सब अगला हमारा performance of transmission line ठीक है परसफॉर्मेंस अब ट्रॉंच लाइन में आप लोग को अलग अलग तरह के लॉसेर बताय जाएगे ट्रासमीशन लाइन में कितने तरह के लॉशेर होते हैं और यहिस इस टैप के टोपिक्स इसमे बताया जाएगा ठीक है अगला हमारा पास्मा एक्स्ट्रा हाइव ध्राइ नायाक को आपको बैलेसरो काई नाय जाएका है। यहां पर आपको ट्रांस्मेशन फिर्टे वह सारे रुसीन में थे अब लैंगला ये मट अगला यूनेट सब स्टेशन्स सब स्टेशन्स वह होते हैं जहां पर हम लोग रिसीव करते हैं और हाय वल्टेज को और वहां से हम लोग आगे ट्रांस्मिशन करते हैं ठीक है सडी डिस्ट्रिबूशन करते हैं तो यह हो गया हमारा ट्रांस्मिशन डिस्ट्रिबूशन का सब्जेक्ट अगल तो नेटवर्क सेरी में जो हमारा पहला यूनिट है वह बेसिक सर्किट यह देखिए थर्ड सेमेस्टर में आपको डीसी सर्किट का नेटवर्क सेरी पूरा बताया गया था यहां पर थोड़ा एची के तरफ फोकस्ट होगा तो आपका कंप्लेक्स नमबर अच्छा होना यह सब और लोगों ने थर्ड समेस्टर में पढ़ाएंक बस इसी का थूरा है अगला है फुर्य जब लुए सीरी जो आपलो ने सिर्ट में नहीं पढ़ा है फुर्यची पढ़ना है फुरियर ट्रांस्फों अगला है मारा लेपलेस्ट ट्रांस्वर्मेंग अपलेशन को य नेटवर्क में आप लोगों लोगों को तूपोर्ट नेटवर्क के बारे में इंट्रोड्यूस करना है कुछ निमेरिकल होंगे tali टूपोर्ट नेटवर्ट पे ठीक है अलग लगता है कि मतलब जो टूपोर्ट नेटवर्ट इंटके बारे में बताया जाए घ्यां अगला हमारा सब्यबस में यह तो इंट्रोड़क्शन और सिस्टम तो है कोस्टिंग तो इलेक्रिकल एस्टिमेशन एंड कोस्टिंग भी थोड़ा थ्योरी बेस्ट और न्यूमेरिकल बेस्ट है मतलब उत्ता हाड सब्जेक्ट नहीं है फिर आप लोग कर सकते हो पहला यूनिट है इसका ड्रॉइंग एन आई रूल्स तो यहां पर कुस तरह के इसके बारे में बताया जाएगा ठीक है और कैसे सर्विस के अनेशन को इस्टॉल करना है बस यह सब कुछ-चुछ बताया जायगा ठीक है अगला है रेशीडेंशल बिल्डिंग इलेक्रिफिकेशन अप आप जैसे कि नाम से लग रहा है कि रेसिदेंशल बिल्डिंग में कैसे इलेक्ट्रिफिकेशन किया जा कैसे वाइरिंग वगेरा सब यह सब आपको जानना है ठीक है अगला है हमारा इलेक्ट्रिफिकेशन और फैक्ट्री यूनिट इंस्टॉलेशन मतलब यहां पर आपको टोटली जो फियोरी तो होगा ही मारा अगला सब्जेक्ट है अपलाइट एलेक्रॉनिक्स इलेक्ट्रिकल वाले यूनिट फै तो वर्वली पर पाईक्पलीफायर क। आपको के लिएक उलिए करना पढ़ेगा थीक है तो हम लोग करते हैं इसके पहले यूनिट पर यहां कौण बाद भी पढ़ा था आप लोने एंप्लिफायर इसके शर्कॆइट बढ़र डिय्ग्राम सब बताहिंगे तक है सब बते हैं अलग लगाना मटिवाइबल्प्रेटर में ग मिल्टि लएंडेटर में अम्लंडिबरे रखेंग जानर में आपको ट्रांजिस्टर कैसे स्विच के तौर पी यूस होता है एक तरह से आप क्या सकते हो मतलब को एसी यही सब बताया जाएगा आप लोगों को मल्टी भब्रेटर में अगला उन्द हमारा टाइम बेस्ट जेनेरेटर टाइम बेस्ट जेनेरेटर में आप लोगों वोल्ट ट्रावलशुटिंग निनस भी लगारा खिया पर जो ट्रैस्टिंग होगा यह सब किसे के बारे में आपको जानकार्व नहीं का तो अगर आप लोगों को पूसरे में कोई प्रॉबम हो तो आप लोग कंशन सकते हो हूं जिह करेंगे थेंक आधे ङो झाल झाल